हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? आज की वीडियो है, बहुत सारे स्टूडेंट का एक डाउट आ रहा है। इवन दो जो मेरे पास लाइव में बच्चे भी आते हैं उनका भी डाउट मैंने देखा। मैं सिर्फ बात कर रहा हूं जो आपका मेन सब्जेक्ट एक है, दैट इज आपका financial management, जिसको हम एफएम भी कहते हैं, है ना। तो <clears throat> और भी इसके साथ साथ बहुत सारे चैप्टर्स हैं। मैं कई बार ना टेलीग्राम वगैरह पे भी एक्टिव होता हूँ रात में, ग्रुप्स बने हुए हैं आपके, तो वहां पे भी देखता हूँ कि भाई बच्चों का क्या चल रहा है। तो अभी बच्चों का जो financial management का जो है, चाहे बच्चा सेमेस्टर तीन का हो चाहे बच्चा सेमेस्टर पांच का हो, दोनों ही बच्चों में से मैक्सिमम जो बच्चे हैं वो ये कह रहे हैं सर, मैक्सिमम बच्चे कि अभी तक हमने कुछ नहीं पढ़ा। सर अभी तक हमने कुछ नहीं पढ़ा, तो कुछ ऐसा बता दो किस तरीके से पढ़ना है और किस तरीके से financial management को पढ़ना है। मैंने काफी वीडियो डाले हुए हैं। पहली बात जो बच्चे गलती कर रहे हैं, मेरे पास पुरानी ओल्ड वीडियो, क्योंकि देखो मैंने नंबर भी डाला हुआ है आपके कमेंट सेक्शन में, आप पूछ लेते हो और मैं कमेंट भी देख रहा हूं, मैं डेली कमेंट देख के रिप्लाई करता रहता हूं मैं। तो ओल्ड बच्चे जो हैं, ओल्ड बच्चे क्या, ओल्ड सॉरी ओल्ड बच्चे कह रहा हूं मैं, ओल्ड वीडियो देख रहे हैं। अब ओल्ड वीडियो देख के क्या कह रहे हैं, सर इसका अगला पार्ट कहाँ है? तो मैंने पहले ही कहा कि भाई उस पार्ट में जिस जिस पार्ट में दिक्कत था वो पार्ट मैंने हटा दिया, पुरानी वीडियो पड़ी हुई है। और टोटल अगर मैं आपको बताऊं तो एक वीडियो नहीं डाली मैंने यूट्यूब पे, मैं दिखा देता हूं आपको। अगर यूट्यूब की बात करें तो पच्चीस सौ से ऊपर वीडियो डली हुई है यूट्यूब पे। आप देखेंगे तो यूट्यूब पे देखो टू पॉइंट फाइव के से ऊपर वीडियो डाला हुआ है मैंने, और हर वीडियो को देख के, पच्चीस सौ वीडियो को देख के समझ के किस वीडियो में क्या कमी है नहीं है, ये अभी पॉसिबल नहीं है। तो फिर तो मैं आगे आपके लिए कुछ नहीं कर पाऊंगा। बच्चे क्या कर रहे हैं, जैसे मैं financial management की बात करूं, अब सर्चिंग में क्या होता है नॉर्मली, सर्चिंग में वही है ना कि जो आप सर्च करोगे, देखो लेटेस्ट वीडियो है वो यहाँ आ रहा है थर्टीन आवर, मैं डेली वीडियो डाल रहा हूं जैसे भी हो रहा है। जैसे वर्किंग कैपिटल डाला था मैंने इक्कीस घंटे पहले, ठीक है। बच्चे क्या कर रहे हैं, एक वर्किंग कैपिटल यहाँ है और एक वर्किंग कैपिटल पहले भी डला होगा। मैं अगर लेके चलता हूं आपको, मैं दिखाता हूं, पहले भी financial management का डला हुआ है। जैसे कॉस्ट ऑफ कैपिटल, चलो ये तो लेटेस्ट ही है, एक मैंने पुराने की बात करते हैं, मैं अभी दिखा देता हूं आपको।
लीवरेज का नाइन चैप्टर पार्ट है, क्योंकि financial management पिछले दस सालों से है सिलेबस में और मैं हमेशा से पढ़ाता आया हूं financial management. तो ये सेकेंड सेमेस्टर चल रहा है, ये देखिए अब वर्किंग कैपिटल आपको दिखेगा सेमेस्टर फाइव नाइन। अब बच्चा ये वाला पार्ट देख लेगा पुरानी वीडियो। पिछली बार मैंने टेन ईयर को अप्रोच किया था, तो हर बार किताब के हिसाब से रहता है। बच्चे ये वाली वीडियो देख लेते हैं पुरानी और उसके बाद फिर परेशान होते हैं कि सर अभी जो आपका वर्किंग कैपिटल है और नई वाली देखो, आपको वर्किंग कैपिटल मैं दिखा दूं अगर, तो नई वाली देखो ये वर्किंग कैपिटल डल रहा है लेक्चर चार। तो बच्चे बोलते हैं सर, और study plan जो मैं कोई भी बनाता हूं आपके लिए वो मैं बनाता हूं आज के हिसाब से, लेटेस्ट वीडियो के हिसाब से, पुराने के हिसाब से पुराने भी study plan है। तो सबसे पहले तो मेरे चैनल पे जितने भी बच्चे हैं उन सभी से मैं एक ही रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि आप नई वीडियो को फॉलो करें, पुरानी वीडियो में डेफिनेटली आप कंफ्यूज हो गए, पहली बात। तो पहला जो बच्चा परेशान हो रहा है रीजन ये है पुरानी वीडियो देख के परेशान हो रहा है। दूसरा सर अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा, क्या करें? देखो जब मैं सिंपल सी बात करूं, पढ़ने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, एक तो सबसे पहले बुक खरीदना है। पहले क्या करना है वो मैं बता दूं, बुक और प्लस आपको टेन ईयर खरीदना है। अब जब मैंने ये बच्चों से बोलूंगा तो बट ऑब्वियस है आप में से काफी सारे बच्चे ये सोच रहे हैं मन में, सर बुक और टेन ईयर, बुक इतनी मोटी टेन ईयर, अब कहाँ टाइम है करने का। ऐसा कुछ नहीं है, एक चैप्टर के अंदर बीस बीस सवाल है और आपके अंदर इतनी कैपेसिटी है कि आप आराम से एक दिन में तीस तीस सवाल कर सकते हो, एक एक दिन में दो, और छोटा सा सिलेबस है हमारा financial management का। तो आपको बुक लेना ही लेना चाहिए। अभी भी आपके पास दिसंबर पूरा पड़ा हुआ है ऑलमोस्ट आपके पास, तो आपको मैं यही रिकमेंडेशन करूंगा सबसे पहले सर बुक और टेन ईयर को लीजिए, बाय करना है। कैसे पढ़ना है आपने पूछा तो मैं उसका जवाब दे रहा हूं। इसके बाद आपको क्या करना है, बुक ले लिया, उसके बाद आपको चैप्टर वन, जैसे कि मैंने कहा कि भाई बुक के हिसाब से चैप्टर वन ने लीवरेज उठाइए। लीवरेज, लीवरेज के क्वेश्चंस मैंने ऑलमोस्ट बुक के क्वेश्चन कराए हुए हैं। पहले आप लीवरेज पूरा चैप्टर करिए, ऑलरेडी बुक कवर हो रहा है उसके अंदर, लेकिन हार्ड कॉपी होना बहुत जरूरी है। बच्चे पीडीएफ चाहिए, तो मैं सिंपल सी बात कहता हूं, डिजिटल इंडिया के अंदर, इंडिया के कहीं भी डिजिटल नहीं हो सकती पढ़ाई भाई, आपको हार्ड कॉपी पे आना पड़ेगा। आप एग्जाम में थोड़ी ना डिजिटली लिख के आओगे, आपको हार्ड कॉपी पे ही आना पड़ेगा। तो बुक हार्ड कॉपी चाहिए, चाहे आपका कितना भी पुराना बुक है चलेगा। टेन ईयर नहीं वाला चाहिए आपका। आपने लीवरेज चैप्टर को करा, मैंने बता रखा है चार से पांच घंटे में जैसे भी खत्म होगा, सारा शेड्यूल है। तो लीवरेज चैप्टर को करा, लीवरेज चैप्टर के करने के बाद कुछ क्वेश्चंस मैंने बुक के होमवर्क में दिए हुए हैं, फटाफट निपटाया। उसके बाद फिर टेन ईयर के क्वेश्चन निपटा लिए, चैप्टर खत्म। और जैसे ही हमने चैप्टर खत्म करा उसके बाद इसका आपको समरी खुद बनाना है। देखो मेहनत आपको खुद करना है। समरी क्या इस चैप्टर में आपने क्या सीखा और क्या चीजें ध्यान रखना है। जैसे मैंने तो पढ़ा है, मुझे पता है कि तीनों फॉर्मूले याद रखने, degree of financial leverage, operating leverage, combined leverage, और साथ के साथ percentage change in EBIT, percentage change in EPS change में ये, और साथ के साथ ईबीआईटी डबल हो जाता है। तो ये तीन चार पॉइंट है, तो इसको कैसे टेक केयर करेंगे हाईलाइट करके रखिए। और आपने डेली नहीं तो हफ्ते में दो से तीन बार तो अगर ये चैप्टर खत्म कर लिया, बस पेज पलट के देखना है कि भाई इसके अंदर ये की पॉइंट्स थे। इसके बाद आप चैप्टर कौन सा उठाएंगे सर? इसके बाद चैप्टर आप उठाएंगे सर ईबीआईटी। फिर कौन सा उठाएंगे sir? Cost of capital. Sir फिर कौन सा उठाएंगे? नंबर चार पे आपको लेना है फिर आपको वैल्यू ऑफ फर्म। बहुत छोटे छोटे चैप्टर। नंबर पांच पे आप उठा लीजिए डिविडेंड। नंबर छह पे आप उठा लीजिए जो सीक्वेंस होना चाहिए मैं बता रहा हूं, वर्किंग कैपिटल। नंबर सात पे उठा लीजिए आप ऑपरेटिंग साइकिल। नंबर आठ पे उठा लीजिए आप मैनेजमेंट, रिसीवेबल मैनेजमेंट। नंबर नौ पे उठा लीजिए आप कैपिटल बजटिंग, इसे मैं लिख रहा हूं मैं। नंबर दस पे आपको करना है कैश मैनेजमेंट। नंबर ग्यारह लास्ट में टीवीएम कर लीजिए, या ये दोनों चैप्टर आपस में चेंज हो सकते हैं, ये सीक्वेंस होना चाहिए। पढ़ने का तरीका एक ही है, किताब होना चाहिए। किताब के साथ साथ आपको इसके हिसाब से यूट्यूब पे वीडियो पड़ी हुई है, जो चैप्टर यूट्यूब पे पड़ा हुआ है वो तो आप यूट्यूब से प्लेलिस्ट भी इनफैक्ट बनाया हुआ है, आप जाके देख सकते हैं। देखिए प्लेलिस्ट कैसे देखना है आपको, सिंपल सी बात है, आप प्लेलिस्ट के ऊपर जाइए, क्योंकि आपको मेहनत करनी पड़ेगी, थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा अगर आप यूट्यूब पे हैं तो। प्लेलिस्ट जैसे देखिए, अगर मैं सिंपल सी बात करूं आपका आ, कौन सा चैप्टर है, वर्किंग कैपिटल। देखिए अभी तो पांच वीडियो डला है, आपको एक साथ मिल रहा है। और मेरा कभी भी ये इंटेंशन नहीं रहता कि मैं कोई वीडियो इसमें से कम डालूं। हाँ, कस्टमाइजेशन और सिस्टमेटिक मैं एप्लीकेशन पे डालता हूं, यहाँ पे पॉसिबल नहीं है वो चीजें, तो नहीं कर पाता मैं, तो उसके हिसाब से ये चीजें यहाँ पे रहता है। उसमें लाइव क्लासेस रहती है, लेकिन अब कुछ बच्चों नहीं समझ पा रहे तो मैं क्या करूं। अभी भी आपके पास टाइम है सर, आपको इसी मेथड से पढ़ना होगा। अगर ये मेथड आप फॉलो नहीं कर सकते जो मैंने बताया, तो आपके लिए कोई दूसरा ऐसा प्लान नहीं बना हुआ जिससे आपके मार्क्स में एग्जाम में अच्छे नंबर आ पाए। कोई भी सब्जेक्ट हो, financial management हो, चाहे मैनेजमेंट अकाउंट हो, चाहे आपका बिजनेस मैथ्स स्टैट्स कोई भी हो।
तो एक चीज ये सबसे मेन आपको फोकस करके फॉलो करना है, ये चीज आप ध्यान रखिएगा। कैसे बुक्स और ये आज जाइए, आज आप बाय कर लीजिए। और फिर आप दूसरा, इसके बाद अगर आपने ये काम कर लिया, उसके बाद आपको करना क्या है, कंसिस्टेंसी। कंसिस्टेंसी का मतलब आपको लगातार एक इस सब्जेक्ट के लिए आपको टाइम देना है और टाइम आपको 1.5 आवर्स का डेली देना है। और कब देना है 1.5 आवर्स का, आप एक ही टाइम फिक्स करिए इसको। ऐसा नहीं कि दिन में जब टाइम मिलेगा दे देंगे, नहीं। आप भले ही रात को 9 बजे दीजिए, 9 से 10:30 बहुत अच्छा टाइम रहता है। आप भले ही सुबह 8 बजे दे दीजिए, 8 से 9:30, लेकिन फिक्स पंचुअल कर लीजिए कि भैया एफएम पढ़ने का मेरा ये टाइम है, बात खत्म। इसमें कोई संडे कोई मंडे नहीं, कितनी भी दिक्कत आ जाए तब भी आपने करना है। भले ही आपको बुखार है, बीमार पड़ गए, ये अब होता क्या है, थोड़ा सा सर में दर्द हो गया, यार आज हेडेक है, कल कर लेंगे, कल 3 घंटे पढ़ लेंगे, फिर यार कल क्या होगा यार, एक काम करेंगे परसों निपटा। इसके बाद क्या करोगे यार, संडे छुट्टी पूरे दिन एफएम ही पढ़ लूंगा, 7-8 घंटे में निपटा दूंगा। वो जीवन में कभी नहीं आएगा आपके 7-8 घंटे। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, आपके एज में मैंने भी ऐसा करा और ये कर करके मैंने यही सीखा है कि भैया जो काम हम कर लेते हैं वही होता है, और जिस काम को सोचते हैं कि एक दिन में इकट्ठा कर लेंगे, जीवन में कभी नहीं आएगा। ये मेरे से लिखवा लो आप, आप चाहे कितने भी पढ़ने वाले बच्चे हो, आपकी सिटिंग कैपेसिटी कुछ भी हो, नहीं होता सर वो। तो डेली आप 1.5 घंटे, हाँ मैं ये नहीं कह रहा कि डेली 4 घंटे, आप पहले 1 आवर का करिए सिटिंग, 1 के बाद 1.5 और 1.5 के बाद 2 बढ़ाइए। और प्रॉपर जैसे आपके पास बुक्स वगैरह, जैसे मैं देखो बुक्स होना चाहिए, जैसे 10 ईयर हो गया, बुक्स हो गया, मैं तो एक एग्जांपल ले रहा हूँ कि ये बुक्स जब आप पढ़ रहे हो तो जहां पे भी पढ़ते हो, देखो कुछ बच्चों का तो एक प्रॉपर स्टडी रूम होगा, कुछ स्टूडेंट का ऐसा रहा होगा कि भाई आ, घर में कहीं पढ़ रहे होंगे, और कुछ स्टूडेंट का ऐसा भी होगा कि भाई प्रॉपर तरीके से माहौल एनवायरनमेंट नहीं मिल रहा, फैमिली सारे वहीं पे रहते हैं, तो वो आपको टाइम देखना है और कैसे पढ़ना है। जिनके साथ ऐसा है कि फैमिली बहुत सारे, मैं तो पार्क में जाके बैठ के पढ़ लेता। अब तो सर्दी है, वहां पे गर्मी भी नहीं लगनी आपको, आराम से जाइए पार्क में बैठिए, आपके आसपास नियर बाय है, जो पढ़ना है आपने सिर्फ 2 किताब ले गए, मोबाइल फोन है, फाइव जी डेटा फ्री मिल रहा है आपको, और फोकस होके आप वहां पे पढ़ लेंगे, पढ़ के अपने घर पे आ जाएंगे। और जिनका स्टडी रूम है भैया आराम से, और जो पढ़ना है सिर्फ वो किताब रखें। और एक चीज प्रोसेस दिमाग से बिल्कुल निकाल दें कि एफएम पढ़ रहे हैं तो ओनली थिंकिंग अबाउट एफएम, अगर किसी और सब्जेक्ट के बारे में आ रहा है तो बस ये सोचिए भाई ये भी तो मेरे को पढ़ना है, अब दूसरा पढ़ूंगा तो ये दिमाग में आएगा, इससे अच्छा अब इसी को पढ़ लेते हैं।
तो इस थॉट प्रोसेस से आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है ना, तब जाके आपका पूरा होगा। देखिए ज्यादा टाइम नहीं बचा, छब्बीस उनतीस से पेपर स्टार्ट है, तो जो भी पेपर है यूट्यूब पे कितने वीडियो आ रही हैं, यूट्यूब पे मैं रेगुलर डालने की कोशिश कर रहा हूं वीडियो, ऐसा नहीं कि नहीं आ रहा, तो आप उसी से करते रहिए। हाँ, कुछ बच्चे, जो बच्चे कहना चाहते हैं, मैं अगेन कहना चाहूंगा, कुछ बच्चे कहते हैं सर कोर्स को ना फ्री कर दो, फ्री कर दो आप कोर्स को, हम पढ़ लेंगे। देखो अगर आप सेक्रीफाइस कर रहे हो तो मैंने चलो कोर्स फ्री करवा देता हूं आपका, कंडीशन एक है, मैं फ्री कर देता हूं कोर्स का, कंडीशन एक है, नंबर वन, आप अपने बुक्स प्लस टेन ईयर खरीदिए, इसका प्रूफ भेजिए। नंबर दो, आप वन वीक तक लगातार मुझे 1.5 आवर्स की वीडियो देखिए, क्योंकि जब आप वीडियो देखेंगे तो मैं बता दूंगा आपने कितने घंटे देखे हैं, मेरे पास तो सारा डेटा एक्सेस होता है। डेढ़ घंटे का वीडियो रखिए और रजिस्टर में मुझे नोट करके एकदम कंसिस्टेंटली भेजिए आप एक डेढ़ घंटे का, मैं आपका कोर्स फ्री कर दूंगा। जो आप पहले पेमेंट करने में पैसे खर्च करोगे मैं रिफंड करा दूंगा, मैं गारंटी लेता हूं, जो भी थोड़े बहुत चार्जेस कट जाते हैं, लेकिन आपको पढ़ने वाला बनना पड़ेगा। एक चीज मैं यूट्यूब पे तो मैं डाल रहा हूं, देखो अभी मैं एक ये होता है ना आज के टाइम पे ना, देखो <clears throat> पहले के टाइम पे ना गुरुकुल हुआ करता था, गुरुकुल में, और ये सही बात है कि उस टाइम पे बच्चे डेडिकेटेड होते थे। तो आ-, आज आप अपने आप से पूछो, खुद से पूछो, क्या आप ग्रेजुएशन को लेके वाकई सीरियस हो? क्या आप ग्रेजुएशन को लेके वो डेडिकेशन दिखा पा रहे हो जो कि आपने ट्वेल्थ क्लास के अंदर दिखाया था? अगर दिखा पा रहे हो तो आपके अच्छे मार्क्स आएंगे, अगर नहीं दिखा पा रहे हो तो आपको दिखाना पड़ेगा, दूसरा कोई इलाज नहीं है, दूसरा कोई तरीका नहीं। समझ में आई बात आप? अब वो आपका फैसला है कि आप YouTube पे पढ़ रहे हो। YouTube पे ना एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि जैसे मैंने कुछ भी देखा तो उसके साथ-साथ नीचे बहुत सारी क्लासेस आ जाती है। जैसे कि सपोज करते हैं मैं शिक्षा धाम ही सर्च मारता हूं अपने फ़ोन में, मैंने शिक्षा धाम सर्च मारा, ठीक है, एक वीडियो मैं अपना ही कोई चला लेता हूं। तो इसको चलाने के बाद चलाया मैंने अपना वीडियो एक, इसके बाद नीचे कुछ कुछ और आने लग गया, कुछ कुछ और आने लग गया नीचे। तो इस चीज, इन चीजों को अवॉइड करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। और आज के टाइम पे मैंने देखा है कि जो थंबनेल होते हैं ना, उसे क्लिकेबल और ऐसा होता है, आ, बंद हो जाओ भाई एक मिनट, ऐसा थंबनेल होता है ना कि ना चाह के भी क्लिक, मैं भी क्लिक कर देता हूं। तो सबसे पहले ये चीजों को आपको अवॉइड करने के लिए, हाँ अगर आपके पास लैपटॉप है तो गो विद लैपटॉप, थोड़ी मेहनत करो, थोड़ा आलस हटाओ, क्यों हर चीज फोन पे नहीं होता। अगर लैपटॉप है तो लैपटॉप पे डेफिनेटली आप अच्छा आउटपुट निकालोगे, ये बात मेरी याद रखना, अच्छा आउटपुट निकालोगे ऑलवेज इंस्टेंट ऑफ मोबाइल।
तो आपके पास लैपटॉप है तो लैपटॉप पे पढ़िए, मोबाइल और खुद भी थोड़ा सा पढ़ने का कोशिश करिए। मेरे वीडियो से आप कॉन्सेप्ट कर लेते हैं, थोड़ा बहुत अपना एफर्ट लगाइए, जब लगे कि नहीं आ रहा तो आप अपना एफर्ट लगाइए। तो पढ़ने का देखिए मैंने चैप्टर सीक्वेंस बता दिया। जो बच्चे जैसे कि अभी मैंने कोर्स का प्राइस डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, सारे कोर्सेज चल रहे हैं, जो थर्टी आवर वाला था उसके अंदर कैपिटल बस्टिंग भी ऑलमोस्ट हमारा खत्म हो चुका है, सारे चैप्टर खत्म हो चुके हैं ऑलमोस्ट, उसमें रिवीजन और आज तो टेस्ट भी रखा हुआ है। तो टेस्ट वगैरह मैं ये कोशिश करूंगा कि जो टेस्ट हम पेड वाले बच्चों के लिए देते हैं वो मैं आप लोगों के लिए भी फ्री करा दूं, उसके ऊपर डाल दूं। डालने का क्या प्रोसेस रहेगा कि उसको मैं किसी ना किसी तरीके से, बट आपको डेडिकेटली उस टाइम आके टेस्ट देना है और शेयर करना है। वहां पे मैं सभी बच्चों की कमियों को भी बता रहा हूं कि भाई आपने ये प्रेजेंटेशन खराब करी, ये चीजें सही कर। तो जिन बच्चों को यूट्यूब पे पढ़ रहे हैं यूट्यूब पे पढ़ते रहिए, जिन बच्चों को पेड क्लासेस चाहिए, क्योंकि मैं देख रहा हूँ काफी सारे बच्चे जो हैं यूट्यूब पे पढ़ रहे हैं, ऐसा नहीं पढ़ रहे हैं। और एक चीज ये भी मैंने देखा है कि मेरे जो यूट्यूब पे सब्सक्राइबर हैं, व्यूअर्स तो हैं, लेकिन वो सब्सक्राइब नहीं करते। अब देखो, जब आप किसी चीज से बेनिफिट मिल रहा है, मैं आपको पढ़ा रहा हूं, तो पढ़ाने के बाद मैं किससे मोटिवे-, मोटिवेट हूं, मैं क्यों डालूं यूट्यूब पे वीडियो, बताइए। क्योंकि एक हाथ से अगर ताली बज जाती है, एक हाथ से ताली बजा, अगर आप एक हाथ से ताली बजा लोगे तो मैं बोल सकता हूं मैं आपका भला सोच रहा हूं। अगर एक हाथ से ताली नहीं बजता तो भैया मैं अपना भी सोच रहा हूं और आपका भी, दोनों का ही भला है ये। बट बहुत बच्चे सब्सक्राइब नहीं करते, वो उनकी अपने इंटेंशन है। कुछ ईगो रहता है बच्चों के अंदर कि भाई मैं तो सब्सक्राइब नहीं करता, मैं तो वीडियो देखता हूँ, कौन करे सब्सक्राइब। तो वो आपकी इच्छा है, उसमें मैं तो फोर्स नहीं कर सकता आपको कि आप सब्सक्राइब करिए। हर किसी का अपना अपना इंटेंशन है, बट एटलीस्ट जिससे आपको कुछ मिल रहा है उन चीजों की रिस्पेक्ट करिए आप। आज का टाइम है, हमारे टाइम पे ना तो यूट्यूब, इंटरनेट तो था ही नहीं, तो हमें पता है कि हम कैसे पढ़ा करते थे। हम दोस्तों के पास जाया करते थे कि भाई एक चैप्टर तेरे को आता है तो मेरे को बता दे कैसे करा। ऑफलाइन क्लासेस जाया करते थे। लेकिन आज के टाइम पे आपको इतनी फैसिलिटी मिल रही है ना, आज अगर आप कुछ भी चीज करना चाहो, कुछ भी चीज करना चाहो आप कर सकते हो, आपके पास अवेलेबल है हर चीजें। तो बस मेरा यही कहना था, वीडियो लंबी हो गई है, आप फोकस करिए, एग्जाम आने वाले हैं, आज से ही अवेयर हो जाइए, जैसे भी करना है आप करिए, स्टार्ट कर दीजिए, चाहे यूट्यूब पे पढ़िए, चाहे आप पेड कोर्स पढ़िए। पेड कोर्स आपका लगभग आई थिंक 499 का है और उस पर भी आप डिस्काउंट लीजिएगा तो आपको 299 के आसपास का ये कोर्स पड़ जाता है। अगर जिस बच्चे को लगता है कि भैया 299 मेरे जीवन के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट रोल नहीं रखता, 299 से मैं बहुत कुछ नहीं कर पाऊंगा, तो एक आप उसको पेमेंट करके आप खरीद सकते हैं। और जिसको लगता है भाई 299 मेरे लिए बहुत बड़ा अमाउंट है, आप यूट्यूब पे देख सकते हैं, सिंपल सी बात है।
और वीडियो डाउनलोड, एक चीज और, वीडियो बहुत बच्चे डाउनलोड कर लेते हैं, डाउनलोड करके कुछ नहीं मिलेगा भाई साहब, कुछ नहीं, वो रखे रह जाएँगे। स्क्रीनशॉट और डाउनलोड फोन में ही रहते हैं और एग्जाम के बाद उसे बस डिलीट करने के काम आते हैं और कुछ नहीं हो सकता। पढ़ोगे तो नहीं, ये मैं गारंटेड बोल रहा हूँ। लैपटॉप पे पढ़िए या फिर आप एप्लीकेशन पे पढ़िए जिस पे सारी चीजें बंद हो जाती है, सिर्फ एप्लीकेशन पे फोकस रखिए आप। सारे जितने भी नोटिफिकेशन है, सारे सोशल मीडिया से एक महीने के लिए दूर हो जाइए, उसके बाद फिर तो आप रहेंगे ही रहेंगे। तो चलिए, थैंक यू सो मच, आपको समझ में आया होगा। आप अगली वीडियो में मैं फिर से जैसे भी रहेगा, मैंने पिछली बार बोला था पीओएम के वीडियो के लिए, तो पीओएम में अभी तक उस पर मैंने बोला जिस दिन थाउजेंड लाइक हो जाएँगे उस वीडियो पे, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ उस वीडियो का, उस दिन मैं पीओएम की फर्स्ट वीडियो डालूँगा। बट बच्चों ने अभी तक करे नहीं है, उस पर व्यूज हो चुके हैं, बहुत ज्यादा व्यूज हैं, लेकिन अभी तक नहीं करे, तो मैंने वीडियो भी नहीं डाला उस पर अभी भी। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, आप जाकर उसको चेक कर सकते हैं। और उसके अंदर पूरा एफएम कैसे पढ़ा जाए, study plan बनाया हुआ है पूरे तरीके से, तो उसको जरूर देखिएगा। थैंक यू सो मच, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो।